वेलकम टू स्रीजी फूड मैं हूं मनिशा ठककर आज हम राखी स्पेस्यल रोस पिस्ताच्यो चॉकलेट कैसे बनानी है वो देखेंगे इस तरह की डिजाइनर चॉकलेट मार्केट में तो मिलती है लेकिन हम घर में बहुत ही आसानी से ये चॉकलेट बना सकते है और इस तरह की चॉकलेट बना कर आप घर से सेल भी कर सकते है तो चलिए इसे बनाना शुरू करते है चॉकलेट बार बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 1500 ग्राम वाइट चॉकलेट लिया है जिसे मैंने पहले ही चॉप करके तयार रखा है जो चॉकलेट हमने कट करके रखा है उसे हम एक क जब गरम हो जाए उसके बाद जो चोक्लेट का बॉल है वो हम इसके बाद साल होना चाहिए अब गैश की फ्लिंग मीडियम कर देनी है जैसे जैसे पानी नहीं णोलता है उसकी भब से यह चोकलेट मेल्ड होने लगती है अगर आप ये चोकलेट मेल्ड करना चाहते है वो भी मैने चैनल पर दिखाया है अगर आप इसे माइकरो मेल्ड करते है तो डाइरेक उसे एक मिनिट पे नहीं रखना है पहले आप उसे थर्टी सेकंड पे रखे जब लगे और अगर जरुरुत लगे तो उसही साब से आप फिर से उसे 10-15 सेकंड के लिए लिए रखे तो आप देख सकते हैं धीरे-धीरे चोकलेट मैल्ट होने लगी है अब देख सकते हैं इसमें अभी छोटे-छोटे दाने हैं लेकिन हम अब चोकलेट को चोकलेट को सही तरह से रोम टैम्परेचर पर लाकर फिर ही सैट करना होता है तो इस तरह से होटे चोटे छोटे दाने है भो भी अच्छी तरह से मैल्ट हो जाएंगे चौकलेट ठंडा हो गया है कि नहीं वो चेक करने के लिए आप चाहे तो थोड़ा सा चौकलेट लेकर होट पे भी चेक कर सकते हैं और चाहे तो उंगली से आप टच करोगे तो आपको पता चलेगा कि यह चौकलेट ठंडी हो गई है तो चौकलेट जब रूम टेंपरेचर पर आ जाए उसके बाद हम इसे सैट करेंगे तो चौकलेट बार को सैट करने के लिए यहाँ पर मैंने इस तरह का प्लास्टिक का मोल्ड इस्तमाल किया है आप प्लास्टिक का या सिलिकॉन का कोई भी मोल्ड ले सकते है और जहाँ पर चौकलेट माटरियल्स मिलता है वहाँ पर आपको यह मोल्ड मिल जाएगा अगर नहीं मिलता तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक दे दूँगी और यह जो मोल्ड होते है वो इस तरह से प्लेन और डिजाइन वाले भी आते है आपको जो भी पसंद है वो आप ले सकते है जो मोल्ड हम इस्तमाल करते है उसे पहले अच्छी तरह से साफ कर लेना है फिर मैल्टेर चौकलेट हम इसमें डालेंगे फिर चार से पांच बार इसे थोड़ा टैप कर ले ताकि इसमें जो भी एर बबल हो वो निकल जाएगा और यह छोड़ी छोड़ी चीजे बहुत ही इंपोर्टन होती है अब चौकलेट को हम थोड़ा सैट होने के लिए रखेंगे अब भी हम रोस पिस्ताची और चौकलेट बना रहे है तो इसके लिए मैंने पिस्ता को चौप करके रखा है और फिर उसे थोड़ा ड्राय रोस्ट कर लिया है और उसी के साथ जो गुलब की पतिया होती है उसे वाश करके सुखा लिया है हमारा चौकलेट भी थोड़ा सैट हो गया है तो जो पिस्ता और रोस की पतिया हमने लिए है वो इसके उपर डालेंगे और फिर इस तरह से चौकलेट हम गार्निश कर दे उसके बाद इसे फ्रीज में हम 10-15 मिनिट के लिए सैट होने के लिए रखेंगे तो यह चौकलेट अच्छी तरह से सैट हो गई है अब हम इसे मोल्ड से निकाल लेंगे तो मोल्ड को आप इस तरह से उल्टा करोगे तो चौकलेट आसानी से निकल जाती है तो ये हमारा रोस पिस्ताच्यो चॉकलेट बार बनकर तयार है आप अगर घर के लिए इसे बनाते है तो इसी तरह से भी आप डिब्बे में स्टोर कर सकते है और यही चोकलेट बार को अगर आप बेचना चाहते है तो इस तरह का चोकलेट रैपर मार्केट में मिलता है अभी मैंने जो चोकलेट रैपर इस्तमाल किया वो एक साइड से गोल्डन और एक साइड से सिल्वर इस तरह का है तो इस तरह से हम चॉकलेट बार को पैक करेंगे इससे प्रॉपर पैक करना बहुत ही जरूरी होता है ताकि इसमें बिल्कुल भी मॉश्यर ना लगे और इस तरह से आप चॉकलेट बार को पैक करके ये चॉकलेट बार आप 100-10000 रुपे में बेज सकते हो फ्रेंड्स इस तरह से चोकलेट बना कर आप फ्रिज में लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं और दूसरी कौन सी फ्लेवर की चोकलेट आप सितना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं फ्रेंड्स आपको अगर मेरा आज का वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले